Hello guys, welcome to K Star Science. तो गाइस चलिए आज के taekook ff का वन सेट वीडियो शुरू करते हैं। jimin और jungkook दोनों ही एक रेस्टोरेंट में बैठे होते हैं। jungkook कहने लगता है, ओ नो, मेरी लाइफ तो जैसे बहुत ही ज़्यादा बुरी होती जा रही है, मैं चाह कर भी उसे भुला नहीं पा रहा हूँ, पता नहीं मैं क्या करूँगा। ये सुनकर jimin कहने लगता है, तुम्हें उसे भूल जाना चाहिए, वैसे भी वो तुम्हारा एक्स बन चुका है, तुम्हारा प्रेजेंट तो नहीं है। तुम अपने चारों तरफ देख सकते हो jungkook, तुम्हें कोई ना कोई और अच्छा मिल ही जाएगा। तुम देखो अपने चारों तरफ, हो सकता है कोई उससे भी ज़्यादा अच्छा तुम्हारे लिए बना हो और तुम्हें मिल ही जाए। ये सुनते ही jungkook सचमुच अपने चारों तरफ देखने लगता है। इतने में ही jungkook की नज़र एक रेस्टोरेंट के वेटर पर पड़ती है और वो उस वेटर को देखकर बस देखता ही रह जाता है और कहने लगता है, वाओ। इतने में ही jimin कहने लगता है, क्या हुआ, तुम्हें कुछ खाना है? रुको मैं ऑर्डर करता हूँ। और ये कहकर jimin उसी वेटर को बुलाता है। वो वेटर उनके पास आ जाता है। jimin वेटर को ऑर्डर देने लगता है। इतने में ही वेटर कहने लगता है, सर आप कुछ और ऑर्डर करना चाहेंगे? इतना सुनकर jungkook उस वेटर को देखता है और देखते देखते कहने लगता है, will you marry me? ये सुनकर वो वेटर बहुत ही ज़्यादा शौक में आ जाता है और कुछ सोचने लगता है। इतने में ही jimin कहने लगता है, ओ शायद इसे चढ़ गई है, तुम इसकी बात मत सुनो, तुम जाओ ऑर्डर लेकर आओ। और ये सुनते ही वो वेटर कुछ सोचता है और फिर कहने लगता है, यस। और ये सुनकर jimin कहने लगता है, ठीक है अब जाओ, तुम्हें चलना चाहिए, यस कहा ना तुमने। ये सुनकर वो वेटर थोड़ा सा jimin को देखता है और फिर jungkook को देखकर कहने लगता है, it's a yes from my side, मैं तुमसे शादी करने के लिए रेडी हूँ, I will marry you. और ये सुनकर jungkook बहुत ही ज़्यादा हैरान हो जाता है और इतने में वो वेटर बहुत ज़्यादा खुश होते हुए अपने वेटर कॉलीग को बुलाता है और कहने लगता है, हे रिन सुनो यहाँ पर। और ये सुनकर रिन उस वेटर की तरफ देखने लगती है। इतने में ही वो वेटर उसे कहने लगता है, तुम मेरा काम भी संभाल लेना, मुझे कहीं पर जाना है। रिन कहने लगती है, तुम कहाँ पर जा रहे हो taehyung? इतना सुनकर taehyung कहने लगता है, मैं शादी करने वाला हूँ, मैं शादी करने वाला हूँ। ये कहकर taehyung जोर जोर से चिल्लाता है और फिर सब कोई उसे देखते हैं और क्लैप करने लगते हैं। taehyung कहने लगता है, it's a yes from my side, मैं शादी करने वाला हूँ और मैं इस लड़के से शादी करने वाला हूँ। ये कहकर taehyung jungkook के एक हाथ को पकड़ता है और उस हाथ को उठाते हुए कहने लगता है, यही है वो लड़का जिससे मैं शादी करने वाला हूँ। jungkook भी बहुत ज़्यादा स्माइल करता है और हंसने लगता है। taehyung jungkook का उसी हाथ को पकड़ता है और खींच कर कहने लगता है, अब चलो मेरे साथ। jungkook कहने लगता है, पर कहाँ पर? taehyung कहता है, चलो मैंने कहा ना। और ये कहकर taehyung jungkook को खींचता हुआ वहाँ से लेकर चला जाता है। jimin को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। jimin बस बहुत ही ज़्यादा शौक होकर दोनों को देख रहा था और जैसे ही taehyung jungkook को खींच कर ले जाता है, jimin कहने लगता है, अरे रुको, तुम दोनों कहाँ जा रहे हो? लेकिन वो दोनों उसकी बात नहीं सुनते और देखते ही देखते रोड पर चले आते हैं। रोड के साइड पर पहुंचते ही taehyung jungkook को देखता है और कहने लगता है, तुम कौन हो? और ये सुनकर jungkook कहने लगता है, ओके ओके, हम दोनों को ही एक दूसरे को इंट्रोड्यूस कर लेना चाहिए, मैं हूँ जॉन jungkook. ये सुनकर taehyung स्माइल करता है और कहने लगता है, मेरा नाम है किम taehyung, तुम मुझे taehyung या ते बुला सकते हो। चलो अब मेरे घर चलते हैं, मुझे सामान भी तो लेना है क्योंकि अब से तो मैं तुम्हारे घर में रहने वाला हूँ, है ना। क्या तुमने अपने पेरेंट्स को बताने का सोचा है? ये सब taehyung बहुत ज़्यादा एक्साइटेड वे में कह रहा होता है। jungkook उसकी एक्साइटमेंट देखकर कुछ भी समझ नहीं पाता, वो बस स्माइल कर रहा होता है और कहने लगता है, पर तुम इतने ज़्यादा एक्साइटेड क्यों हो? ये सुनकर taehyung कहने लगता है, आखिरकार मेरी शादी है, मैं एक्साइटेड क्यों नहीं होऊंगा? और वैसे भी मुझे कोई मिल जाएगा जो मुझे प्यार करने वाला है और मैं उसके साथ खुश रहने वाला हूँ। यही मेरा बचपन का सपना है, मैं अपना बचपन का सपना सच करने जा रहा हूँ। ये कहकर taehyung jungkook का हाथ पकड़ लेता है और एक टैक्सी रोक देता है और फिर दोनों ही उस टैक्सी में बैठ जाते हैं और देखते ही देखते taehyung के अपार्टमेंट के पास पहुंच जाते हैं। taehyung jungkook का हाथ पकड़े हुए अपने अपार्टमेंट में लेकर जाता है, जहां पर पूरा ही घर बिखरा पड़ा हुआ था। कहीं पर बुक्स, कहीं पर ड्रेसेस, कहीं पर क्या बिखरा हुआ था, पूरा घर मेस था, जिसे देखकर jungkook बहुत ज़्यादा शौक होकर पूरे घर को देख रहा होता है। taehyung अपने कपड़े समेटने लगता है और अपने कपड़े पैक करने लगता है और कपड़े पैक करते करते वो jungkook को देखकर कह रहा होता है, ओह तुम चिंता मत करना, मैं हमारे घर को कभी भी ऐसे मेसी नहीं बनाऊंगा। ये सब मेरे रूममेट का कमाल है, वो हमेशा ही हमारे रूम को इतना ज़्यादा मेसी बना देता है और जितना भी कहो वो सुधरता भी नहीं है। तुम चिंता मत करना, हो गया मेरा पैकिंग, अब चले। ये कहकर taehyung अपना बैग्स ले जाता है और jungkook का हाथ फिर से पकड़ लेता है। jungkook taehyung को देखकर कहने लगता है, ओह हमें थोड़ा सा रुक जाना चाहिए, हमें पहले प्लानिंग करनी चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं, वरना हम ऐसे ही चर्च में जाकर शादी नहीं कर सकते। taehyung कहने लगता है, पर तुमने तो मुझसे पूछा कि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ या नहीं, और मैंने तो हाँ कह भी दिया, इसमें और ज़्यादा सोचने वाली बात क्या है। jungkook कहने लगता है, are you kidding me, ऐसा नहीं होता, हम दोनों को पहले तो एक दूसरे को जानना होगा। ये सुनकर taehyung कहने लगता है, ठीक है हमने इंट्रोडक्शन तो कर ही दिया है, अब बताओ तुम्हारे बारे में, मैं सुनना चाहता हूँ और मैं भी अपने बारे में तुम्हें सब कुछ बता दूंगा। ये सुनकर jungkook थोड़ा सा स्माइल करता है और कहने लगता है, वाह तुम कैसे हो। और ये सुनकर taehyung कहने लगता है, मैं अपना फेवरेट हूँ, ऐसे कम ही लोग हो सकते हैं क्योंकि मैं हमेशा ही खुश रहता हूँ और तुम भी मेरे साथ रहकर खुशी रहने वाले हो। ओके तो अब क्या करेंगे तुम ही बताओ, मैं तुम्हारे हिसाब से भी काम कर सकता हूँ। jungkook कहने लगता है, तो फिर क्यों ना हम हमारे पेरेंट्स के पास जाएं और उन्हें भी ये बात बता दें कि हम शादी करने वाले हैं। taehyung कहने लगता है, पर मेरे पेरेंट्स यहाँ पर नहीं है, मेरे पेरेंट्स पेरिस में है, इसीलिए मुझे उन्हें बताना होगा, तो फिर मैं बाद में बता दूंगा, पहले तुम्हारे घर चलते हैं। ये सुनकर jungkook एक्साइटेड होकर कहने लगता है, are you sure, क्या तुम ये करना चाहते हो? मेरे मॉम डैड हो सकता है तुम्हें पसंद ना करे। taehyung कहने लगता है, वो तुम मुझ पर छोड़ दो।
और ये सुनकर jungkook थोड़ा सा स्माइल करता है और कहने लगता है तो फिर ठीक है चलो। ये कहकर jungkook और taehyung दोनों ही jungkook के घर जाने लगते हैं। जैसे ही jungkook अपने घर का डोरबेल रिंग करता है, उसकी मॉम आकर डोर ओपन करती है। वो jungkook को देखकर बहुत ज़्यादा हैरान हो जाती है क्योंकि jungkook अपने घर में बहुत कम ही जाया करता था। jungkook की मॉम बहुत ज़्यादा खुश होकर jungkook को हग करती है और फिर taehyung को देखकर कंफ्यूज होते हुए पूछने लगती है ये कौन है। और ये सुनकर jungkook कहने लगता है ये, और jungkook ये सब कह ही रहा होता है कि taehyung बहुत ज़्यादा खुश होकर कहने लगता है मैं इनका फियांसी, मतलब आपका होने वाला सन इन लॉ। ये सुनकर jungkook की मॉम पहले तो थोड़ा सा शॉक होती है और फिर खुश होकर jungkook के डैड को बुलाने लगती है और कहने लगती है हनी प्लीज़ कम, देखिए आपके बेटे ने किसे लेकर आया है। और ये सुनकर jungkook के डैड भी वहाँ पर आ जाते हैं और कहने लगते हैं ओह jungkook तुम हो और तुम्हारे साथ ये कौन है। ये सुनकर taehyung फिर से कहने लगता है मैं इनका फियांसे, मतलब आपका सन इन लॉ। और ये सुनकर jungkook के डैड पहले तो बहुत ज़्यादा शौक हो जाते हैं और फिर खुश होते हुए कहने लगते हैं हाँ हाँ इसका फियांसे। और ये सुनकर taehyung भी हंसता हुआ कहने लगता है यस, क्या आपको अच्छा नहीं लगा। ये सुनकर taehyung के डैड कहने लगते हैं नहीं नहीं हमें बहुत अच्छा लगा, तुम दोनों अंदर आ सकते हो, बाहर क्यों खड़े हो। ये सुनकर दोनों jungkook और taehyung अंदर जाते हैं। jungkook बस ये सब देख रहा था। jungkook को सब कुछ अजीब फील हो रहा था क्योंकि jungkook के पेरेंट्स taehyung को ऐसे अपना लेते हैं जैसे कि वो taehyung का ही इंतज़ार कर रहे हो। jungkook को ये बात ज़्यादा डाइजेस्ट नहीं होता। jungkook बहुत ही ज़्यादा शौक में था। वो बस अपने पेरेंट्स को और taehyung को काउच पे बैठकर देख रहा था। वो लोग ऐसे बात कर रहे थे जैसे हमेशा से ही taehyung उन्हीं का बेटा हो। taehyung बहुत ज़्यादा हंस हंस कर उसके पेरेंट्स से बात कर रहा था। jungkook के पेरेंट्स भूल ही गए थे कि वहाँ पर jungkook है। थोड़ी देर बाद ही jungkook कहने लगता है तो फिर आप लोग रेडी है हमारे मैरिज के लिए। ये सुनकर jungkook के डैड मॉम एक साथ अपना सर हिलाते हैं और कहने लगते हैं ये भी कोई पूछने की बात है, हमें तो हमारा सन इन लॉ मिल ही चुका है, या ये कहे कि हमें हमारा सन मिल गया है। वाह, हम इसे मिलकर बहुत ज़्यादा खुश हैं, तुम जल्द से जल्द इसे शादी कर सकते हो। jungkook को ये सब और भी ज़्यादा डर लगने लगता है और वो बहुत ज़्यादा घबराने लगता है। वो सोचने लगता है वाह इतना जल्दी कोई किसी को कैसे एक्सेप्ट कर सकता है। और jungkook ये सब सोच ही रहा होता है कि jungkook की मॉम कहने लगती है तो फिर आज रात तुम दोनों हमारे घर में डिनर कर कर ही जाना। jungkook कुछ कहने ही वाला होता है कि taehyung यस कह देता है और फिर jungkook के मॉम डैड खुश हो जाते हैं। jungkook और taehyung दोनों ही उसके मॉम डैड के यहाँ डिनर करते हैं और शाम को वो दोनों ही jungkook के घर चले जाते हैं। taehyung jungkook का घर देखता है और कहने लगता है घर बड़ा नहीं है लेकिन घर बहुत ज़्यादा सुंदर है, मुझे पसंद आया। jungkook कहने लगता है I am glad कि तुम्हें पसंद आया। taehyung कहने लगता है ठीक है मैं शावर लेकर आता हूँ, फिर हम दोनों मिलकर सो सकते हैं। ये सुनकर jungkook कहने लगता है क्या हम दोनों मिलकर सोएंगे? taehyung कहने लगता है क्या हमने अभी अभी तुम्हारे पेरेंट्स को कहा नहीं कि हम दोनों फियांसे हैं तो हम मिलकर सो सकते हैं। jungkook कहने लगता है पर मुझे लगता है कि ये थोड़ा फास्ट हो रहा है, हम दोनों ने तो अब तक शादी भी नहीं किया है। taehyung कहने लगता है जो डेट करते हैं वो भी साथ सोया करते हैं jungkook. और ये कहकर taehyung एक सेक्सी स्माइल देता है और चुपचाप बाथरूम की ओर चला जाता है। jungkook कुछ समझ नहीं पाता। jungkook सोचने लगता है कोई ऐसे कैसे हो सकता है, वो मेरे मन की बात कैसे जान सकता है, क्या ये कोई एलियन है, मुझे तो समझ नहीं आ रहा है ये सब कुछ इतना ज़्यादा परफेक्ट कैसे कर सकता है। और ये सोच ही रहा होता है कि थोड़ी देर बाद ही taehyung शावर लेकर बाहर आ जाता है और taehyung ने सिर्फ एक बाथरूम पहनी होती है। taehyung खुद को मिरर में देख रहा होता है और देखते ही देखते वो अपना बाथरूम रिमूव कर देता है और जैसे ही वो अपना बाथरूम नीचे गिराता है तभी jungkook बेडरूम के अंदर एंटर हो जाता है। jungkook taehyung को सिर्फ उसके बॉक्सर में देखकर बहुत ज़्यादा घबरा जाता है और शर्माते हुए jungkook टर्न हो जाता है और कहने लगता है सॉरी सॉरी मैंने कुछ भी नहीं देखा। और इतना कहते ही taehyung बहुत ही ज़्यादा सेक्सी वे में और स्लटी वे में चलते हुए jungkook के पास आता है और कहने लगता है jungkook तुम देख सकते हो। और ये कहकर taehyung jungkook के बहुत ज़्यादा करीब चला जाता है। jungkook और वॉल के बीच में अभी थोड़ा सा भी गैप नहीं बचा हुआ था। jungkook पूरा का पूरा वॉल पर लीन होकर था। taehyung उसके पास जाता है और उसके फेस के बहुत ज़्यादा करीब जाकर कहने लगता है वाह तुम तो बिना शावर के ही बहुत ज़्यादा अच्छे स्मेल कर रहे हो, let me lick you and try you. और ये कहता हुआ देखते ही देखते taehyung jungkook के लिप्स पर अपना लिप्स प्रेस कर देता है और फिर कहने लगता है wow you taste like strawberries. हाँ। और ये कहते ही jungkook कहने लगता है क्या? और ये सुनकर taehyung कहने लगता है क्या तुम्हें अच्छा नहीं लगा? jungkook कहने लगता है नो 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 मुझे बहुत अच्छा लगा। और ये कहकर jungkook taehyung को फिर से बहुत ही ज़्यादा हार्डली और पैशनेटली किस करने लगता है। थोड़ी देर बाद ही jungkook उसे छोड़ देता है और फिर रूम से बाहर चला जाता है। taehyung को कुछ भी समझ में नहीं आता, लेकिन taehyung को अब भी बहुत ज़्यादा अच्छा फील हो रहा था। taehyung अब भी अपने ही यूफोरिया में जी रहा था। jungkook रूम से बाहर जाता है और जाते ही वो तुरंत ही jimin को कॉल करता है और कहने लगता है hey Jimin I need your help. और ये सुनकर jimin कहने लगता है हेल्प कैसी हेल्प? jungkook कहने लगता है मुझे लगता है कि taehyung मेरे साथ कुछ करना चाहता है, आई I mean mean, वो चाहता है कि मैं उसके साथ कुछ करूँ। और ये सुनकर jimin कहने लगता है पर इस पे बुरा क्या है? jungkook कहने लगता है शायद मैं अब इसके लिए रेडी नहीं हूँ। jimin कहने लगता है पर ये सब तुम्हें तब सोचना चाहिए था ना जब तुमने उसे मैरिज के लिए पूछा था। jungkook कहने लगता है I don't know, पर मैं क्या करूँ, वो इतना ज़्यादा एक्साइटेड कैसे हो सकता है? मेरे मॉम डैड को भी उसने यूं ही पटा लिया, ऐसा लगता है जैसे कि मेरे मॉम डैड तो इंतज़ार ही कर रहे थे taehyung का।
अपना सन इन लॉ बनाने के लिए। jimin कहने लगता है पर ये सब तो ठीक है ना, ये सब तो अच्छा है तुम्हारे लिए, तुम्हें ज़्यादा कुछ करना नहीं पड़ा। jungkook कहने लगता है हाँ ठीक है, पर मुझे इतना ज़्यादा एक्साइटमेंट हैप्पीनेस की आदत ही नहीं है। ये सुनकर jimin कहने लगता है तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता jungkook, जब तुम्हारा एक्स तुम्हारे साथ इतना ज़्यादा बुरा कर रहा था तब भी तुम कंप्लेन ही कर रहे थे, अब जबकि taehyung तुम्हारे साथ इतना अच्छे से रह रहा है तुम अब भी कंप्लेन कर रहे हो। उसके साथ कुछ दिन तो बिता कर देखो, तुम उसे यूँ कह दो कि तुम दोनों थोड़ी देर तक डेट करने वाले हो और उसके बाद ही तुम लोग शादी करोगे, क्या ये ठीक रहेगा? ये सुनकर jungkook थोड़ा सा सोचता है और कहने लगता है परफेक्ट, मैं उसे आज यही कहने वाला हूँ, मैं उससे कह दूंगा कि हम दोनों कुछ दिनों तक डेट करेंगे और उसके बाद ही हम शादी करेंगे। और ये सुनकर jimin कहने लगता है ओके तो फिर मैं अब कॉल डिस्कनेक्ट कर रहा हूँ। ये कहकर वो कॉल डिस्कनेक्ट कर देता है इससे पहले कि jungkook उसे और कुछ कह पाता। jungkook अपने ही बेडरूम में वापस जाता है। जैसे ही jungkook बेडरूम में एंटर होता है वो देखता है कि taehyung बेड पर बैठा हुआ है और उसने एक शॉर्ट्स पहनी हुई है और वो अपने पैरों में बहुत ज़्यादा हॉट वे में ऑयल मसाज कर रहा है। ये देखकर jungkook बहुत ही ज़्यादा फिसलने लगता है और वो ना चाहते हुए भी taehyung के और करीब जाने लगता है। taehyung उसे सेक्सी वे में देख रहा था। jungkook उसे देखता है और कहने लगता है आ, आ, और इतने में ही taehyung कहने लगता है तुम्हें कुछ कहना है jungkook, तुम कह सकते हो, इतना ज़्यादा हिचकिचा क्यों रहे हो? jungkook कहने लगता है वो दरअसल मैं तुमसे कह रहा था। और इतने में ही taehyung ऑयल साइड में रख देता है और jungkook की ओर बढ़ने लगता है और फिर jungkook के बाहों में अपने बाहें डालकर कहने लगता है क्या तुम मेरे साथ वो सब करना चाहते हो? और ये सुनकर jungkook कहने लगता है नहीं नहीं ऐसी कोई भी बात नहीं है, मैं तो बस तुमसे कह रहा था कि हम कल शादी नहीं कर सकेंगे। taehyung कहने लगता है पर क्यों? और ये सुनकर jungkook कहने लगता है दरअसल मुझे लगता है कि हम दोनों को कुछ दिन डेट करना चाहिए और फिर हम शादी कर लेंगे। ये सुनकर taehyung कहने लगता है ओके हम ऐसे भी कर सकते हैं। और ये कहकर taehyung थोड़ा सा मुंह बनाने लगता है और फिर taehyung कहने लगता है पर एक हफ्ता, उससे ज़्यादा नहीं, मैं एक हफ्ते तक ही तुम्हें डेट करूँगा और उसके बाद तुम्हें मुझसे शादी करनी पड़ेगी, ठीक है? ये सुनकर jungkook अपना सर हिलाता है और कहने लगता है ठीक है अब मैं शावर लेने जाता हूँ। थोड़ी देर बाद ही जैसे ही jungkook शावर लेकर वापस आता है वो देखता है कि taehyung अपने बेड पर लेटा हुआ है। वो तुरंत ही जाकर taehyung के पास ही लेट जाता है। taehyung देखते ही देखते jungkook के बहुत ज़्यादा करीब आ जाता है। jungkook को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। taehyung jungkook के पास आकर jungkook के ही चेस्ट पर अपना हाथ रखकर कहने लगता है तो बेबी क्या तुम चाहते हो कि हम ऐसे ही सो जाए? ये सुनकर jungkook कहने लगता है या हम सोने ही वाले हैं। ये सुनकर taehyung कहने लगता है क्या तुम्हें नहीं लगता कि हमें कुछ करना चाहिए? jungkook कहने लगता है पर क्या? और ये सुनकर taehyung कहने लगता है कुछ भी जो तुम करना चाहो। और ये सुनकर jungkook तुरंत ही कहने लगता है, क्या मैं तुम्हारे लिए स्टोरी बुक पढ़ सकता हूँ? और ये सुनकर taehyung का मुंह बहुत ज़्यादा लटक जाता है। taehyung अपने ही साइड पर सो जाता है और कहने लगता है, नहीं कोई ज़रूरत नहीं है, सो जाओ। और ये कहकर taehyung सो जाता है। jungkook भी सो जाता है। jungkook को पता होता है कि taehyung किस बारे में बात कर रहा है, लेकिन jungkook कुछ भी रिएक्ट नहीं करता। jungkook ऐसे सो करने की कोशिश करता है जैसे उसने कुछ भी नहीं समझा हो। taehyung और jungkook सो जाते हैं। जैसे ही अगले दिन सुबह होती है, jungkook उठता है और वो देखता है कि taehyung उसके लिए ब्रेकफास्ट बना चुका है। taehyung jungkook को बुलाता है। jungkook अपने ब्रेकफास्ट टेबल पर जाता है। jungkook के लिए taehyung ने बहुत ही अच्छा ब्रेकफास्ट बनाया होता है। jungkook ब्रेकफास्ट करता है और उसे ब्रेकफास्ट बहुत ज़्यादा पसंद आ रही होती है। jungkook पहली बार इतना ज़्यादा टेस्टी ब्रेकफास्ट खा रहा था। jungkook इतना ज़्यादा खुश होता है कि वो taehyung को देखकर कहने लगता है, तुम इतना ज़्यादा फूड कैसे अच्छा बना सकते हो? ये सुनकर taehyung कहने लगता है, आफ्टर ऑल मैं तो एक रेस्टोरेंट में ही काम करता था ना। हाँ ये सच है कि मैं सिर्फ एक वेटर था, लेकिन फिर भी मुझे कुछ तो आइडिया था। और ये सुनकर jungkook भी स्माइल कर देता है, taehyung भी उसे देखकर स्माइल कर देता है। jungkook कहने लगता है, ठीक है तो फिर मैं अपने काम में जाता हूँ। और ये कहकर jungkook उठ जाता है। taehyung भी ठीक है कहता है। और फिर जैसे ही jungkook अपना बैग लेकर वहाँ से जा ही रहा था कि taehyung कहने लगता है, वेट। और ये कहकर taehyung दौड़ते हुए jungkook के पास जाता है और डोर के पास ही वो jungkook के दोनों गालों पर और फोरहेड पर किस कर देता है और कहने लगता है, ओके गुड डे। और ये सुनकर jungkook थोड़ा सा हैरान हो जाता है और फिर स्माइल कर कर taehyung के लिप्स पर एक पैक करता हुआ कहने लगता है, ओके बाय गुड डे। और ये कहकर taehyung वहाँ से चला जाता है। jungkook पीछे से ही चिल्लाकर कहता है, जल्दी आ जाना। और ये सुनकर jungkook पीछे मुड़ता है और बाय कहते हुए स्माइल कर कर वहाँ से चला जाता है। शाम को जैसे ही jungkook घर लौटता है, वो देखता है कि उसका घर बहुत ज़्यादा सुंदर से डेकोरेट किया गया था और उसका घर बिल्कुल भी साफ था। वो देखकर वो बहुत ज़्यादा हैरान हो जाता है। वो taehyung को देखता है जो कि थक कर अपने ही काउच पर बैठा हुआ था। jungkook उसके पास जाता है और कहने लगता है, क्या तुमने ही ये सब किया है? taehyung कहने लगता है, यस मैंने ही ये सब किया है, क्या तुम्हें पसंद आया बेबी? और ये सुनकर jungkook कहने लगता है, हाँ पसंद तो आया, लेकिन तुम्हें इतना ज़्यादा मेहनत एक ही दिन में करने की कोई ज़रूरत नहीं थी। taehyung कहने लगता है, आफ्टर ऑल ये हम दोनों का घर है तो इसे तो अच्छा और सुंदर दिखना ही चाहिए ना, इसीलिए मैंने कुछ सेटिंग्स चेंज की है और मैंने ये न्यू कर्टन्स भी लगाया है और उसी के साथ साथ मैंने घर की थोड़ी साफ़ सफाई भी कर दी है, क्या तुम्हें पसंद आया? jungkook कहने लगता है, वाओ I like it. और ये सुनकर taehyung भी स्माइल कर देता है। देखते ही देखते taehyung jungkook के लिए डिनर भी बना देता है और फिर दोनों मज़े से डिनर करते हैं। ऐसे ही एक हफ्ते तक चलता रहता है। अब शादी से एक दिन पहले jungkook jimin के घर चला जाता है और jimin को देखकर कहने लगता है, और jimin मुझसे ये सब नहीं हो रहा है। jimin कहने लगता है, ये सब तुम क्या कह रहे हो? jungkook कहने लगता है, आ मैं उसके साथ शादी नहीं कर सकता। jimin कहने लगता है, क्या?
तुम उसके साथ शादी नहीं कर सकते, पर क्यों? jungkook कहने लगता है, वो बहुत ज़्यादा परफेक्ट है, मैं उसके साथ शादी कैसे कर सकता हूँ? वो मेरे घर को इतना ज़्यादा क्लीन रखता है, वो मेरे घर की इतना ज़्यादा केयर करता है, मेरा इतना ज़्यादा केयर करता है, मेरे पेरेंट्स के बारे में इतना ज़्यादा सोचता रहता है और आए दिन उनके लिए सोवेनियर्स भेजता रहता है। और यही नहीं, वो तो मेरे पेट का भी ध्यान रखता है। ओ my God, वो इतना ज़्यादा परफेक्ट है, वो हमेशा ही मेरे लिए ब्रेकफास्ट, डिनर, लंच सब कुछ बनाता रहता है, मेरे साथ इतना ज़्यादा रोमांटिक होता रहता है, मैं तो उसके साथ अच्छे से रोमांस भी नहीं कर पाता। और यही नहीं, मैं जब भी उसके साथ क्लोज होना चाहता हूँ उससे पहले ही उसे पता नहीं कैसे पता चल जाता है और वो मेरे पास आ जाता है और मुझसे क्लोज हो जाता है। और नो, वो तो मेरे दिल की बात और दिमाग की बात सब कुछ पढ़ सकता है। मुझे कभी कभी डाउट हो जाता है वो इंसान है या फिर कोई एलियन। मुझे समझ नहीं आता कि मैं इतने ज़्यादा परफेक्ट इंसान से शादी कैसे कर सकता हूँ। वो हमेशा खुश रहता है, वो कभी भी कंप्लेन नहीं करता। ऐसा लगता है जैसे कि वो कोई परी हो जो सीधा हेवन से ही उतर कर मेरे लिए आया हो। मुझे लगता है I don't deserve him. ये सुनकर jimin कहने लगता है, शांत हो जाओ jungkook, तुम कुछ ज़्यादा ही सोच रहे हो। jungkook कहने लगता है, I swear उसके जैसा पार्टनर मिलना इम्पॉसिबल है, वो इतना ज़्यादा परफेक्ट है। ये सुनकर jimin कहने लगता है, तुम जो सब बता रहे हो वो एक ड्रीम पार्टनर का क्वालिटीज़ है, वो किसी को भी नहीं मिलता। तुम्हें अगर मिल गया है तो फिर तुम्हें सोचना चाहिए कि तुम बहुत ज़्यादा लकी हो, तुम उसे जाने देना चाहते हो। ये सुनकर jungkook कहने लगता है, I don't know, पर जब भी वो मेरे पास होता है मुझे खुद में ही बहुत ज़्यादा डाउट फील होने लगता है, मुझे बहुत ज़्यादा इनसिक्योरिटीज़ फील होने लगता है, मैं उसके साथ कंफर्टेबल नहीं हो सकता। ओ my God, मैं कैसे तुम्हें समझाऊँ, लेकिन पता नहीं मैं कुछ तो अजीब फील करता हूँ और मुझे उसका प्रेजेंस अब इतना भी अच्छा नहीं लगता। ये सब सुनकर jimin कहने लगता है, ये सब सिर्फ शादी के प्रेशर की वजह से है और कुछ भी नहीं jungkook, तुम चुपचाप अपने घर जाओ और आराम से सो जाओ, वैसे भी कल तुम्हारी शादी है। jungkook कुछ भी नहीं सोच पाता और कहने लगता है, हाँ शायद हो सकता है वही बात हो। और ये कहकर jungkook jimin के घर से चला जाता है। जैसे ही अगला दिन होता है, jungkook और taehyung बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं। taehyung सबसे ज़्यादा एक्साइटेड होता है और दोनों ही अपने वेडिंग ड्रेस में बहुत ज़्यादा सुंदर दिख रहे होते हैं। jungkook पहले से ही स्टेज पर प्रीस्ट के साथ खड़ा होता है। taehyung एक ओल्ड और बहुत ही ज़्यादा डार्क दिखने वाले आदमी के साथ वहाँ पर आ जाता है। उसे देखकर jungkook बहुत ही ज़्यादा घबरा जाता है। jungkook को समझ नहीं आता कि ये माफिया जैसे दिखने वाला आदमी कौन है जो कि taehyung के साथ आ रहा है। क्या ये taehyung के डैड है? ये सब jungkook सोच ही रहा होता है कि jungkook के सामने taehyung और वो आदमी पहुंच जाते हैं। taehyung jungkook को देखकर इंट्रोड्यूस करवाता है और कहने लगता है, jungkook इनसे मिलो, ये है मेरे डैड, ये आज ही पेरिस से आए हैं। ये सुनकर jungkook कहने लगता है, हेलो डैड। jungkook के डैड अपना सर हिलाते हैं और थोड़ा सा ही स्माइल करते हैं। jungkook बहुत ज़्यादा अजीब फील कर रहा था। देखते ही देखते प्रीस्ट भाव्स पढ़ने लगते हैं। jungkook और taehyung अपने अपने भाव्स पढ़ते हैं और फिर प्रीस्ट कहने लगते हैं, congratulation you are married now, अब आप दोनों एक दूसरे को किस कर सकते हैं। jungkook और taehyung बहुत ज़्यादा खुश होते हैं और स्माइल करने लगते हैं। jungkook taehyung को किस करने लगता है। दोनों ही एक पैशनेट सा किस शेयर करते हैं। सारे गेस्ट बहुत ज़्यादा क्लैप करने लगते हैं। देखते ही देखते शादी ओवर हो जाती है। शादी ख़त्म होने के बाद jungkook और taehyung सारे गेस्ट से मिल रहे होते हैं। इतने में ही jungkook taehyung के डैड के पास जाकर खड़ा हो जाता है। taehyung के डैड jungkook को देखते हैं और कहने लगते हैं, मैंने सब कुछ तुम्हारे बारे में पता लगा लिया है, तुम एक अच्छे लड़के हो, इसीलिए मुझे तुम दोनों के रिलेशनशिप से कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं है। लेकिन मैं एक बात तुम्हें क्लियर कर देना चाहता हूँ। यहाँ पर तुम देख सकते हो, यहाँ पर इस हॉल के सारे कॉर्नर्स पर एक एक लोग तुम्हें मिल जाएंगे या फिर बहुत ही सारे लोग यहाँ पर ऐसे ही घूम रहे हैं जिन्हें मैं पॉइंट कर कर तुम्हें दिखा सकता हूँ। ये सब मेरे लोग से और सभी के पास वेपन्स है, इसीलिए तुम चाहकर भी यहाँ से भाग नहीं सकते। अब चुपचाप मेरी बात सुनो, तुम कभी भी taehyung को दुख नहीं दे सकते। taehyung हमेशा से ही बहुत ज़्यादा खुश रहने वाला लड़का है, वो किसी को भी दुखी नहीं करता। लेकिन अगर उसके आंखों में एक भी आंसू आया, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, ये मेरा प्रॉमिस है। ये सुनकर jungkook बहुत ज़्यादा हैरान हो जाता है और taehyung के डैड को देखकर कहने लगता है, सर आप कौन हैं? और ये सुनकर taehyung के डैड तुरंत ही गूगल करते हैं और एक नाम गूगल करते ही jungkook की तरफ फ़ोन का स्क्रीन टर्न कर देते हैं और कहने लगते हैं, पढ़ो इसे। और जैसे ही jungkook वो पढ़ता है, वो आर्टिकल पढ़ते ही jungkook का होश उड़ जाता है। jungkook कहने लगता है, क्या क्या आप माफिया है? taehyung के डैड अपना सर हिलाते हैं और कहने लगते हैं, जब अब तुम्हें पता चल ही गया है कि हम कौन हैं, तो फिर कभी भी मेरे बेटे को तुम दुख देने की कोशिश भी मत करना, वरना ये तुम्हारे लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा। ये सुनते ही jungkook अपना सर हिलाता है और कहने लगता है, आप चिंता मत कीजिए, मैं taehyung को कभी भी दुखी नहीं करूँगा। और ये कहते ही taehyung के डैड हंस देते हैं और jungkook के बैग को थोड़ा सा टैप करते हुए कहने लगते हैं, हाँ मुझे पता है taehyung ने कभी भी अपने लिए एक बुरा लड़का चूज़ किया भी नहीं होगा, तुम अच्छे ही होगे। jungkook taehyung के डैड को देखकर एक फेक स्माइल करने लगता है और इतने में ही शादी कंप्लीट हो जाती है। taehyung jungkook के घर में था। taehyung jungkook का वेट कर रहा था, लेकिन अब तक jungkook लौटा नहीं था। jungkook दरअसल jimin के घर में था, उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो कैसे जाए। और इतने में ही taehyung बहुत ज़्यादा घबरा गया था क्योंकि आज उनकी फर्स्ट नाइट थी, लेकिन jungkook गायब था। jungkook अब तक घर नहीं लौटा था। और जैसे ही taehyung jungkook को कॉल करने ही वाला था कि उनके घर की डोरबेल बजती है। taehyung दौड़ता हुआ जाता है और डोर ओपन करता है। वो jungkook को देखकर थोड़ा सा सरप्राइज हो जाता है और फिर डोर बंद कर कर jungkook को अंदर बुला लेता है। jungkook अंदर आता है, taehyung डोर बंद कर देता है और कहने लगता है, jungkook तुम कहाँ पर चले गए थे? शादी के बाद ही तुम्हें घर आना चाहिए था ना। तुम मुझे कहे कि घर चले जाओ और फिर तुम कहाँ पर गायब हो गए थे, तुम मेरा कॉल भी नहीं रिसीव कर रहे थे, तुम थे कहाँ अब तक? और ये सब कहते ही jungkook कहने लगता है प्लीज़ taehyung, मुझसे अब नहीं होगा। taehyung कहने लगता है क्या नहीं होगा तुमसे? और ये सुनते ही jungkook कहने लगता है मैं ये शादी एक्सेप्ट नहीं कर सकता, मैं तुमसे शादी नहीं कर सकता। taehyung कहने लगता है क्या तुम पागल हो गए हो jungkook, हमारी शादी तो हो चुकी है, तुम अब कैसे कह सकते हो कि तुम मुझसे शादी नहीं कर सकते? तुमने शादी कर ली है, तुम किस वर्ल्ड में जी रहे हो? ये सुनकर jungkook कहने लगता है मुझे बहुत ज़्यादा डर लगता है तुमसे। taehyung कहने लगता है क्या डर? मुझसे क्यों डर लगता है? क्या मेरे डैड ने तुमसे कुछ कहा? jungkook कहने लगता है तुम्हारे डैड ने कुछ कहा हो या ना कहा हो, लेकिन मुझे तुमसे ही डर लगता है। taehyung कहने लगता है लेकिन क्यों? jungkook कहने लगता है तुम इतने ज़्यादा परफेक्ट हो इसलिए। taehyung कहने लगता है क्या मेरे परफेक्ट होने से? jungkook कहने लगता है यस, तुम्हारे परफेक्ट होने से। तुम इतना ज़्यादा अच्छे कैसे हो सकते हो? तुम हमेशा ही स्माइल कैसे कर सकते हो? तुम हमेशा सबको खुश कैसे कर सकते हो? तुम्हारे चारों ओर जो भी होता है वो इतना ज़्यादा खुश कैसे हो सकता है? तुम मेरे घर को इतना ज़्यादा क्लीन कर कर कैसे रख सकते हो जबकि तुम्हारा पहले का अपार्टमेंट इतना ज़्यादा मेसी था? तुम मेरे घर में इतना ज़्यादा मेरा केयर कैसे कर सकते हो? तुम हमेशा ही मेरे दिल का और दिमाग का बात कैसे समझ लेते हो? तुम मेरे लिए इतने अच्छे कैसे हो सकते हो? ये सब सुनकर taehyung कुछ भी नहीं कह पाता। taehyung सब कुछ प्रोसेस ही नहीं कर पा रहा था कि jungkook आखिरकार उसकी तारीफ कर रहा है या फिर उसको कंप्लेन कर रहा है। और ये सब सोचकर taehyung कहने लगता है लेकिन ये सब तो अच्छी बात है ना, तुम मुझे कंप्लेन क्यों कर रहे हो? jungkook कहने लगता है पर इतना ज़्यादा अच्छा कौन होता है? मुझे बहुत ज़्यादा हैरानी होती है कि तुम एक इंसान भी हो या नहीं, कोई इतना ज़्यादा परफेक्ट कैसे हो सकता है? मेरे डैड मॉम को भी तुमने ऐसे मना लिया जैसे कि तुम्हारे पास कोई जादू ही हो। ये सब सुनकर taehyung भी बहुत ज़्यादा टॉलरेट कर चुका था। अब taehyung का पेशेंस लो हो रहा था। taehyung अपने लिमिट्स बाहर हो जाता है और कहने लगता है क्या तुम्हारा हो गया? और ये सुनकर jungkook बहुत ही ज़्यादा हैरानी से taehyung को देखता है और कहने लगता है क्या? taehyung कहने लगता है क्या तुम्हारा हो गया, क्या मैं अब बोल सकता हूँ? ये सुनकर jungkook अपना सर हिलाता है। taehyung कहने लगता है क्या तुम्हें लगता है कि तुम्हारे लिए परफेक्ट होना इतना ज़्यादा आसान है jungkook? कुछ भी आसान नहीं है यहाँ पर। यहाँ पर तुम्हारा घर मेरे घर से भी ज़्यादा मेसी था, लेकिन मैंने उसे साफ़ किया, जबकि मुझे घर साफ़ करना अच्छा नहीं लगता। क्या तुम्हें पता है कि मेरे डैड एक माफिया है? हाँ तुम्हें पता ही होगा, मुझे पता है, मेरे डैड ने ज़रूर ही तुम्हें बता दिया होगा क्योंकि वो मेरे लिए बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है, इसलिए ही मैंने उनका घर छोड़ दिया। इसलिए नहीं क्योंकि उनके वजह से मुझे हमेशा ही खतरा रहता था, बल्कि इस वजह से कि वो मेरे लिए इतना ज़्यादा पॉजिटिव थे कि उनके रहते मैं किसी को प्यार ही नहीं कर सकता था। इसीलिए मैं यहाँ पर दूर कोरिया आ गया और यहाँ पर ही रहकर मैं एक वेटर की जॉब करने लगा। लेकिन तुम्हें पता है यहाँ पर मैं वेटर की जॉब कर कर भी बहुत ज़्यादा खुश था। और जिस दिन तुमने मुझसे पूछा कि क्या मैं तुमसे शादी कर सकता हूँ, मैं और भी ज़्यादा खुश था क्योंकि पहली बार मुझसे कोई प्यार करने वाला मुझे मिलने वाला था। मैंने सोच लिया था कि मैं चाहे जो हो जाए उसे हमेशा ही खुश रखूँगा, चाहे उसके लिए मुझे खुद को भी कुर्बान करना पड़े या फिर मुझे कितना ही सेक्रीफाइस करना पड़े, मैं वो सब कुछ करूँगा। मैंने पहले ही सोच लिया था, इसलिए जब मैं तुम्हारे घर में शिफ्ट हुआ मैंने इस छोटे से घर को अपना ही घर समझ लिया था और इसलिए मैंने इस घर को बहुत ही ज़्यादा सुंदर से डेकोरेट करने का चाहा और किया भी। और मैंने इसके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत लगाया। मुझे ठीक से कुक करना इतना भी नहीं आता, फिर भी मैंने तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा रेसिपीज़ ढूंढी, बहुत ज़्यादा पढ़ाई की और तुम्हारे लिए इतना अच्छा अच्छा रेसिपीज़ बनाता रहा और तुम्हें इतना अच्छा अच्छा खाना खिलाता रहा। इतना ही नहीं, जब मैं पहली बार तुम्हारे मॉम डैड के घर गया था मुझे बहुत ज़्यादा नर्वसनेस था, मैं बहुत ज़्यादा डरा हुआ था, लेकिन वो सब मैं किसी को जताना नहीं चाहता था। मैं अपने हंसी के पीछे वो सब दबाए बैठा था और लकीली तुम्हारे मॉम डैड भी इतने ज़्यादा अच्छे थे कि उन लोगों ने भी मुझे एक्सेप्ट कर लिया। मैं बहुत ज़्यादा खुश था क्योंकि पहली बार मुझे एक फैमिली मिलने जा रहा था, लेकिन ये सब शायद तुम समझ ही नहीं पाए। और जब तुम सोया करते थे तुम्हें लगता था ना कि मैं तुम्हारे क्लोज आ रहा हूँ, नहीं बल्कि मुझे तुमसे बहुत दूर भाग जाने का मन करता था, क्योंकि jungkook तुम सोते हुए बहुत ज़्यादा खराटे लेते हो। क्या तुम्हें आज तक किसी ने बताया नहीं? पहली रात तो मैं सो ही नहीं पाया, लेकिन फिर भी मैंने ये सब तुम्हें कंप्लेन कभी भी नहीं किया। ये इतना ही नहीं, बहुत सारा ऐसे छोटे छोटे चीज़ें जो सब इन एक हफ्ते में मैंने महसूस किया है, लेकिन मैंने कभी भी तुम्हें वो सब महसूस करवाने नहीं दिया। मैं हमेशा ही ये सब अपने अंदर छुपाता रहा क्योंकि मैं चाहता था कि मैं तुम्हारा परफेक्ट हस्बैंड बनूं। मैं चाहता था कि मैं तुम्हारा ख्याल रखूं और हमेशा ही एक परफेक्ट कुछ भी बनने के लिए तुम्हें सेक्रीफाइस तो करना ही पड़ता है, ये भी मुझे पता था। इसलिए मैं सारा सेक्रीफाइस करने के लिए रेडी था विदाउट एनी कंप्लेंट्स। लेकिन मुझे लगता है मेरी सेक्रीफाइसेस का तुम्हारे सामने कोई मोल नहीं, इसलिए मुझे लगता है कि मुझे यहाँ से चला जाना चाहिए। और चिंता मत करो, मैं अपने डैड को कुछ भी नहीं बताऊँगा। मैं उन्हें कुछ भी नहीं कहूँगा कि तुमने मुझे छोड़ दिया है, बल्कि मैं उन्हें ये भरोसा दिला दूंगा कि मैंने तुम्हें छोड़ा है। वो कुछ भी नहीं करेंगे, तुम्हें थोड़ा सा भी तकलीफ नहीं होगा jungkook. ये कहकर taehyung वहाँ से जाने लगता है। taehyung के जाने के पाँच मिनट तक तो jungkook प्रोसेस भी नहीं कर पा रहा था कि taehyung ने उसे क्या कुछ कहा है, taehyung ने उसके लिए कितना ज़्यादा सेक्रीफाइस किया है। बस उसे खुश रखने के लिए taehyung परफेक्ट होने का नाटक करता रहा। taehyung को कितना कुछ झेलना पड़ा होगा, ये सब jungkook सोचता है और जैसे ही वो सब कुछ रियलाइज़ कर लेता है और ये भी कि उसने कितना कुछ taehyung को सुना दिया है और अब उसका रिलेशन ही दांव पर लग चुका है, ये सब सोचकर jungkook तुरंत ही अपना अपार्टमेंट का डोर ओपन करता है और फिर भागता हुआ लिफ्ट में नीचे चला जाता है। और वो नीचे जाने के बाद सबको ही रोड पर पूछ रहा होता है क्या किसी ने इस लड़के को देखा है। और इतना पूछते पूछते एक लेडी मिल जाती है जो कहने लगती है हाँ वो लड़का तो उसी तरफ गया है। jungkook दौड़ते हुए लेफ्ट की ओर जाने लगता है। थोड़ी देर में ही उसे taehyung दिख जाता है। वो taehyung के पास जाता है। taehyung एक फाउंटेन के पास ही खड़ा होकर रो रहा था। jungkook उसके पास जाता है और उसके पास जाकर कहने लगता है I am sorry.
I am so sorry. ये सुनकर taehyung अपना सर नीचे कर कर अब भी रो रहा था। jungkook कहने लगता है, सॉरी, मैं कभी ये समझ ही नहीं पाया कि तुम मेरे वजह से कितना ज़्यादा सेक्रीफाइस कर रहे थे, मेरी वजह से तुमने कितना कुछ झेला होगा, तुम्हें कितना कुछ सहना पड़ा होगा, लेकिन शायद ये सब मैंने कभी समझने की कोशिश ही नहीं की। प्लीज़, लेकिन मैं तुमसे एक बात का रिक्वेस्ट करता हूँ, तुम्हें इतना ज़्यादा परफेक्ट बनने की कोई ज़रूरत नहीं है। तुम जैसे हो मुझे वैसे ही पसंद हो। तुम्हें मालूम है जब मैं पहली बार तुम्हारे अपार्टमेंट में गया था, तुम्हारा घर पूरा का पूरा मेसी था। मैं उसे देखकर हंस रहा था, लेकिन मुझे वो सब नॉर्मल लग रहा था। लेकिन जब तुमने मेरे पूरे घर को इतना ज़्यादा नया बना दिया और इतना ज़्यादा क्लीन कर कर उसे पूरा ही डेकोरेट कर दिया, मुझे वो सब अजीब लगने लगा। मैं बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो गया। इसलिए प्लीज़ तुम्हें इतना ज़्यादा चेंज होने की कोई ज़रूरत नहीं है। तुम्हें जैसा मन हो तुम वैसे रह सकते हो, तुम्हें जैसा खाना पसंद आए तुम वैसे बना सकते हो। तुम्हें अगर पसंद ना आए तो तुम जॉब नहीं कर सकते, तुम अगर पसंद ना आए तो फिर तुम मुझे कह सकते हो। तुम्हें ऐसा प्रिटेंड करने की ज़रूरत नहीं है कि तुम परफेक्ट हो। मुझे परफेक्ट पार्टनर नहीं चाहिए, मुझे बस कोई ऐसा चाहिए जो मुझसे प्यार कर सके। समझ रहे हो ना तुम मेरी बात? ये सुनकर taehyung अपना सर हिलाता है और फिर jungkook के आइज़ पे देखता है और कहने लगता है, क्या सच, क्या अगर मैं परफेक्ट ना रहा तब भी तुम मुझे छोड़कर नहीं जाओगे? क्या तुम तब भी मुझे इतना ही प्यार करोगे? ये सुनकर jungkook कहता है, मैं तो बस इतना ही चाहता हूँ कि तुम मुझसे प्यार करो और मैं तुमसे प्यार करूँ, सिर्फ इसलिए नहीं क्योंकि तुम किम taehyung हो, तुम्हें परफेक्ट रहना है, ऐसा नहीं है। तुम मेरे taehyung बन सकते हो। हम दोनों इम्परफेक्ट है और दोनों ही इम्परफेक्ट मिलकर परफेक्ट बन सकते हैं। तुम्हें अकेले को परफेक्ट बनने की कोई ज़रूरत नहीं है। कोई इंसान परफेक्ट नहीं होता और ना ही किसी के लिए बन सकता है, लेकिन हम दोनों को एक दूसरे को ऐसे ही एक्सेप्ट करना चाहिए जैसे हम हैं। यही तो प्यार है। और ये सुनकर taehyung बहुत ज़्यादा स्माइल करने लगता है, उसके आंखों से खुशी वाले आंसू बहने लगते हैं। और फिर jungkook taehyung के चिक पर किस करता है और कहने लगता है, I love you, I love you so much, तुम जैसे हो मुझे तुम वैसे ही पसंद हो। taehyung भी स्माइल करता है और कहने लगता है, I love you to, मैं आपसे परफेक्ट नहीं बल्कि तुम्हारा प्यारा हस्बैंड बनने की कोशिश करूँगा। jungkook बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और taehyung को हग करने लगता है। ये स्टोरी यहीं पर ख़त्म हो जाती है। आपको ये स्टोरी कैसे लगी हमें कमेंट पे ज़रूर बताइएगा और ये भी बताइएगा कि इस स्टोरी का कौन सा पार्ट आपको सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगा। और इसी के साथ मैं आपसे मिलती हूँ कल शाम छः बजे। तब तक के लिए stay tuned, take care, bye bye.